Hello guys, welcome back to PC Wale YouTube channel. And जैसा कि मैंने अपनी रिसेंट वीडियो में बोला था कि pc build के लिए वेट कर लो, एंड यहाँ पे खुशखबरी भी निकल के आ गई। 3050 पहली बात तो आठ जीबी वाला ग्राफिक कार्ड होगा गाइस, कम ऑन यार, एक बजट ग्राफिक्स कार्ड के अंदर तुम्हें आठ जीबी वी रैम देखने को मिल रही है और बोल रहे हैं कि 27 जनवरी को लॉन्च होगा। गाइस लाइक इतना ही मैंने तुम्हें बोल दिया, आप इतनी सी ही बात पे लाइक मार दो। लाइक अगर तुमने इतना सा सुन के लाइक नहीं मारा तो मुझे नहीं पता कि तुम लोग क्या कर रहे हो अपनी ज़िंदगी के साथ, क्योंकि ये गुड न्यूज़ अगर तुम्हें यहाँ पे मिल रही है ना और तुम बजट GPU का वेट कर रहे हो तो गाइस तुम्हारा लाइक मारना तो जो है वो बनता है। कम ऑन गाइस, दिखा दो कि आज तुम जो है वो बजट गेमर हो, दिखा दो कि तुम जो है वो इस ग्राफिक कार्ड का वेट कर रहे थे, दिखाओ मुझे ही कितने लोग वेट कर रहे थे। तो इसी बात पे जो है वो लाइक करना बनता है। नाउ पूरी बात को डिटेल में जानते हैं। मैंने अब इससे पहले दो वीडियोस बना चुके हैं जिसके अंदर मैंने तुम्हें पहली वीडियो के अंदर बोला था कि भाई वेट कर लो, मैंने दूसरी वीडियो के अंदर बोला <laughs> कि भाई वेट कर लो, ठीक है। और दोनों वीडियोस के अंदर देखो बोला, और उसके बाद तीसरी जो है वो गुड न्यूज़ मैं तुम्हारे लिए लेके आ रहा हूँ। तो अगर तुमने सब्सक्राइब नहीं करा इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज हम यहाँ पे गुड न्यूज़ शेयर करते हैं, कभी कभी बैड न्यूज़ भी शेयर करते हैं। तो यहाँ पे देखो 3050 आने वाला है जो कि एक एंट्री लेवल ग्राफिक्स कार्ड होगा, एंड बिकॉज एक 50 सीरीज़ का ग्राफिक कार्ड है तो होपफुली हम ये कर, होप कर रहे हैं कि ये जो है एटलीस्ट एटलीस्ट ये जो है वो 20,000 के नीचे जो है वो लॉन्च हो। अब nvidia के बारे में पता नहीं कि किस प्राइस में nvidia इसको लॉन्च करता है, किस सेगमेंट के अंदर लॉन्च करेगा। 3050 होगा, 3050 Ti भी एक आएगा जो कि थोड़ा एक्सपेंसिव होगा। लेट्स सी लेट्स सी कि क्या होता है। हमेशा से देखो nvidia का सेम यही रहा है कि जो 50 वाला कार्ड होता है 3050 जैसा वो बेकार होता है, लेकिन जो Ti वाला होता है वो अच्छा होता है। लेकिन इस बार देखते हैं कि 3050 एक्चुअली में कैसा होता है। लैपटॉप्स के अंदर तो ये एक्चुअली आ चुका है। तो यहाँ पे बोला ही जा रहा है कि Nvidia is now rumoured to launch its entry-level Ampere graphics card GeForce RTX 3050 on 27th January after unveiling it at CES 2022. Nvidia जो है वो करने ये वाला है कि CES में जो है वो 3050 को पहले दिखाएगा, शोकेस करेगा, अनवेल करेगा, रिलीज करेगा, ठीक है, और उसके बाद आपको मार्केट में बिकने को 27th जनवरी को, ठीक है, तो यानी 27th जनवरी से आप इसको बाय कर सकते हो, CES में nvidia इसको शोकेस कर देगा। तो ये काइंड ऑफ एक गुड न्यूज़ है। लाइक nvidia एक, एक जो तुम्हारा एक ऊपर के लेवल के ग्राफिक्स कार्ड होते हैं उनसे, जो मिड टियर के ग्राफिक्स कार्ड होते हैं उनसे थोड़ा नीचे आके ये जो लो एंड वाले ग्राफिक्स कार्ड है, ऑल्दो बहुत सारे लोग बोलेंगे 3050 लो एंड नहीं है, but compare to other graphics card, ठीक है, तो वो जो है वो आने वाला है। और हम ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अगले साल इंटेल भी अपने ग्राफिक्स कार्ड निकालेगा, और इंटेल को छोड़ दो तुम यहाँ पे AMD भी तो निकालेगा। जब 3050 आ जाएगा तो उसके बाद AMD भी अपना एक बजट ग्राफिक्स कार्ड निकालेगा। तो आपके पास ऑप्शंस बहुत सारे होने वाले हैं। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि कोई भी शॉपकीपर आपको अभी ग्राफिक्स कार्ड चिपकाने का सोचता है ना, don't buy graphics card right now. Description में amazon का लिंक है, वहां से तुम्हें कुछ और बाय करना है, लाइक पीसी के अलावा सब कुछ बाय करो, बिकॉज मैंने तुम्हें इतनी अच्छी गुड न्यूज़ दी है, इस गुड न्यूज़ पे कुछ मीठा तो बनता है, है ना। तो जाके चॉकलेट्स बाय करो या कुछ और बाय करो, आई डोंट नो, लेकिन pc build अभी मत करो, अभी थोड़ा वेट कर लो। अगर ये पीसी, अब मुझे नहीं पता कि ये देखो इन ग्राफिक्स कार्ड के प्राइसिंग india में क्या होने वाले हैं, लेकिन मैं तुम्हें एक चीज़ बता देता हूँ कि जितने भी शॉपकीपर्स हैं, जितने भी रिटेलर्स हैं, वो प्राइस को अभी के लिए तो हाईजैक कर रहे हैं। सप्लाई इशू स्टिल एग्जिस्ट करता है, बट इतना नहीं करता कि जितनी प्राइसिंग अभी हो रखी है, जितनी प्राइसिंग हो रखी है उतना एग्जिस्ट नहीं करता। तो Don't pay the higher prices, wait करो थोड़ा सा सेटल डाउन होने को। और ये जो ग्राफिक्स कार्ड है ये रिसेंटली आने वाला है। तो यहाँ पे जो तुम्हारे Twitter यूजर हैं होंगजिंग 2020, इन्होंने यहाँ पे अपडेट भी किया है, मतलब आई मीन Twitter पे ट्वीट किया है कि जी फोर्स RTX 3050 आठ जी बी वाला जो कि आएगा 2022 एक ट्वेंटी सेवन को, यानी कि एक जनवरी 27 तारीख को जो है वो तुम्हें देखने को मिल जाएगा। तो दिसंबर तो जाने ही वाला है, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बोला कि दिसंबर लो बस चला ही गया, लाइक कितना बचा है, थोड़ा सा बचा हुआ है। एंड ये पीछे जो बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे थे तो वो मेरा लिक्विड नाइट्रोजन का सेशन था, तो मतलब ये उसका इधर इधर ये रहा, तो ये एल एन टू पॉट है जिनको नहीं पता है ना, ठीक है। तो ये गुड न्यूज़ थी, आई होप आपको गुड न्यूज़ पसंद आई होगी। और देखते हैं 3050 Ti 3050 जो है वो किस टाइप की परफॉर्मेंस आपको देते हैं, वो तो आने में पता चलेगा। बट गुड न्यूज़ ये है कि फाइनली अब हमारे पास एक Release Date है, फाइनली अब हमारे पास एक Release Date है जो कि एक अच्छी चीज़ है, है ना। तो इसी बात पे लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।